जय हिंद जय भारत दोस्तों M.T. ग्यान गंगा यूट्यूब चैनल में आपका पुना एक बार स्वागत है दोस्तों ये कहानी एक राजा और चीन्ती की है एक समय की बात है किसी राज्य में धर्मचंद नाम का एक राजा रहता था एक बार पडोसी राज्य के राजा ने धर्मचंद के राज्य पर आक्रमण कर दिया जिसमें राजा को बुरी तरह हार का सामना करना पड़ा राजा का सारा सामराज दुसरे राज्य के राजा के पास चला गया राजा अपनी बच्ची हुई सेना को लेकर जंगलों में चला गया और वही पर अपनी सेना के साथ रहने लगा राजा अपने सामराज को पाने के लिए अपनी सेना को तयार करने लगा और कुछ समय बाद राजा ने दुसरे राजा पर हमला कर दिया, पर राजा को एक बार फिर हार का मुंग देखना पड़ा, राजा ने एक, के बाद एक कई आक्रमन किये पर वह सफल नहीं हो सका, राजा पूरी तरह निराश हो चुका था, राजा यह मान बैठा था, कि उसे उसका सामराज वापस कभी नहीं मिलेगा, एक दिन राजा एक पेड के नीचे बैठा आराम कर रहा था, पास ही दुसरे पेड पर राजा ने एक चीन्ती को देखा जो अपने से पचास गुना अधिक भार लिये पेड पर चड़ रही थी, राजा ने देखा चीन्ती जैसे ह बाकी चीन्तियों के जुन के पास आती वो गिर पढ़ती, चीन्ती बार-बार पेड पर चड़ने का प्रयास करती पर वो सफल नहीं हो पा रही थी, अंत में वह पेड पर चड़ने में काम्याब वो ही गई, और बाकी चीन्तीयों के समूर तक जा पहुंची, राजा बड़ हार सकता हूँ, राजा ने पुरे जोश के साथ एक बार फिर दुसरे राजा पर आक्रमन किया और उसे सफलता भी मिली, राजा को उसका खोया हुआ सम्मान और सामराज्य मिल चुका था, मित्रों हम भी कभी कभी ऐसा ही करते हैं, जब हमें किसी काम में एक या दो बार के प्र होती हैं, मित्रों आपका एक और प्रयास आपको सफलता तक पहुचा सकता है.